पूरे भारत में मानसून ने दस्तक दे दी है, जिससे लोगों को भीषण गर्मी और उमस से काफी राहत मिली है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये राहत आपके लिए आफत ना बन जाए तो इसके लिए आपको अपनी डेली डाइट में जरूरी बदलाव करने होंगे, जिसमें डेयरी प्रोडक्ट भी शामिल हैं। आमतौर पर हम दूध-दही को हेल्दी डाइट में शुमार करते हैं, लेकिन बरसात के मौसम में इनका सेवन करने से काफी बुरा असर हो सकता है। चलिए जानते हैं कि बारिश के मौसम में दूध-दही का सेवन कम क्यों करना चाहिए। पहला है, कीटाणु का कारण बनते हैं। बरसात के मौसम में ग्रीनरी काफी बढ़ जाती है और हरी भरी घास के साथ कई ऐसी खरपतवार भी उगने लगती हैं, जिसमें कीड़े मकोड़े भी पनपते हैं। ऐसे में गाय, भैंस और बकरी इन्हें चारे के तौर पर खा लेते हैं। इसका नतीजा ये होता है कि कीटाणु घास फूस के जरिए दूध देने वाले जानवरों के पेट में पहुंच जाते हैं और फिर जब ये दूध देते हैं तो इसके सेवन से हमारे शरीर को काफी नुकसान पहुंच सकता है। ऐसे में बेहतर होगा कि हम सावन गुजरने का इंतजार करें और मिल्क प्रोडक्ट से थोड़ी सी दूरी बना लें। दूसरा है, इम्यून सिस्टम पर प्रभाव पड़ता है। मानसून में बारिश के कारण हर तरह के बैक्टीरिया पानी में पनपने लगते हैं। यह जरूरी नहीं है कि हर कोई पानी को प्यूरीफायर करके ही इस्तेमाल करेगा। अधिकतर लोग नल के पानी का ही उपयोग करते हैं और दूध में पानी मिले होने की संभावनाएं भी होती है। दूध से दही या पनीर जैसी चीजें बनती है। जो बैक्टीरिया दूध में मिलते हैं, उसे तैयार किए गए दही या पनीर में भी उसके मिलने की संभावनाएं हो सकती है और इस तरह से ये बैक्टीरिया आपके शरीर तक पहुंचने का खतरा होता है। मानसून के दिनों में ऐसे आहार लेने से आपका इम्यून सिस्टम भी कमजोर हो सकता है। नतीजन आपको उल्टी, दस्त, पेट में दर्द, मरोड़ जैसी समस्याएं हो सकती है। तीसरा है, सर्दी जुकाम का खतरा बढ़ सकता है। भीषण गर्मी में हमें ज़्यादा से ज़्यादा दही खाने की सलाह दी जाती है, क्योंकि इससे पेट ठंडा रहता है और पाचन से जुड़ी कोई भी परेशानी नहीं आती। लेकिन बरसात के मौसम में वैसे ही ठंडा हो जाता है और अगर ऐसे में ठंडी चीज़ें ज़्यादा खाएंगे तो सर्दी जुकाम का खतरा पैदा होने लगेगा। अगला है, डाइजेशन से जुड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। बरसात के मौसम में अक्सर लोगों का डाइजेशन दुरुस्त नहीं रहता है। ऐसे में अगर आप ज़्यादा फैटी मिल्क का सेवन करते हैं तो पाचन में काफ़ी दिक्कतें आ सकती हैं और पेट दर्द, गैस, दस्त और उल्टी की शिकायतें भी मुमकिन है। इसलिए मानसून में थोड़ा सा परहेज करना भी जरूरी होता है। ऐसी ही जानकारी पाने के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।